कल एग्जाम है, English के चैप्टर्स कवर करने, कुछ समझ नहीं आ रहा क्या करें, तो ये 10 मिनट ना आपकी बहुत हेल्प करने वाले हैं दोस्तों। जी हाँ, मैं आज आपको सिखाने वाला हूं कैसे बड़े-बड़े चैप्टर्स, English literature के चैप्टर आप कम समय में कंपाइल कर सकते हो, मैक्सिमम मार्क्स स्कोर कर सकते हो। एक रात पहले भी ये वीडियो अगर आपने देख ली तो आपका बहुत फायदा हो जाएगा। सिंपल से स्टेप है, आओ देखते हैं step number 1। First thing first, अभी आपको बुक से पढ़ने की जरूरत नहीं है। जी हाँ दोस्तों, जो आपके पास अभी बुक है ना, उसको अभी एक तरफ रख देना, पूरा पूरा चैप्टर पढ़ने का टाइम नहीं है। You need to be very smart. अगर आप स्मार्टली स्टडी करोगे, मैक्सिमम मार्क्स स्कोर करोगे। तो करना क्या है, करना यह है, आपने जितने भी चैप्टर्स आपके हैं उन सभी चैप्टर के लॉन्ग आंसर को आपको देखना है। जो आपके टीचर ने आपको लॉन्ग आंसर करा रखा है, या यूट्यूब पे मैंने आपको पढ़ा रखा है 10th क्लास का, 11th क्लास का, 12th क्लास का, मैंने आपको करा रखे हैं ना, रिवीजन क्लासेस भी हैं, तो आप सर्च करके देख लेना यूट्यूब पे, मेरी तरफ से आपको मिल जाएंगी उन चैप्टर्स की वीडियोस। अदरवाइज आपके जो क्लास टीचर ने, आपके स्कूल टीचर ने आपको करा रखा है, आपके किसी ट्यूटर ने करा रखा है, उन लॉन्ग आंसर को पकड़ लो, ठीक है। लॉन्ग आंसर अब आप देखने लगोगे। अब, अब, अब क्या करना है, लॉन्ग आंसर का क्या होगा? लॉन्ग आंसर से आपको फायदा यह होगा कि आप ना, आप ना वो जो लॉन्ग आंसर होगा उसको पढ़ोगे, बड़े प्यार से पढ़ोगे, और, और किस तरह से पढ़ोगे कि सिर्फ एक गो थ्रू करना, आपको उस चैप्टर की ना सिर्फ स्टोरी पता करने के लिए पढ़ना है कि उस चैप्टर की स्टोरी क्या है। मोटी मोटी स्टोरी आपको एक बार अगर पता चल गई तो बस आपका काम वही हो जाने वाला है। तो पहला काम क्या किया मैंने कि जो भी चैप्टर मेरे को पढ़ना है, जो भी एग्जाम में चैप्टर आ रहा है, उसका सबसे पहले लॉन्ग आंसर पकड़ा मैंने। लॉन्ग आंसर एक से ज्यादा भी हो सकते हैं, दो लॉन्ग आंसर आपको करा रखे हैं, तीन करा रखे हैं, तो तीनों एक बार पढ़ लेना बस। किस नियत से पढ़ोगे, नियत क्या होगी आपकी? नियत मेरी साफ है कि कहानी क्या है, कहानी मुझे पता होनी चाहिए, एक बार कहानी पता कर लेना। समझ में आ रहा है? आप सब बहुत स्मार्ट हो, मैं जानता हूं, इतना कर लोगे। अब क्या करना, अब जब लॉन्ग आंसर पढ़ रहे होगे वहां आपको कैरेक्टर्स का पता चलेगा। किसका पता चलेगा कि भाई उस चैप्टर के अंदर, उस कहानी में कैरेक्टर्स कौन-कौन है, कौन सिंघम है, कौन चुलबुल पांडे है, कौन क्या है, है ना, है ना, कौन, अ, अ, कौन था वो विक्रम सिंह राठौड़ कौन है, कौन आजाद है, है ना, ये, ये एक, ये भी तो कहानी के ही तो किरदार है ना, हाँ मूवी के किरदार है। ऐसे आपके चैप्टर्स के भी कैरेक्टर्स होंगे, आपको उन कैरेक्टर्स के बारे में पता चल जाएगा। कुछ ना कोई ना कोई इवेंट्स हो रहा होगा, इवेंट मतलब घटना होगी, घटनाएं होंगी तभी तो कहानी बनेगी। उन इवेंट पे नजर डाल लेना कि क्या क्या हुआ था। Portrait of a lady chapter में क्या था, एक दादी माँ थी कैरेक्टर, एक उनका ग्रैंडसन था, और फिर क्या था, दादी माँ क्या हो रही थी, बूढ़ी हो रही थी, ओल्ड थी वो, है ना। फिर दोनों अलग हो गए थे, शहर चली गई थी दादी माँ, वो, वो दादी माँ शहर गई बच्चे के साथ, वहां देखा नया स्कूल हो गया, नए स्कूल में बच्चे चले गए, तो इवेंट्स होने लगे। तो मोटे मोटे जो इवेंट्स हुए ना, जो घटनाएं हुई, वो अपने माइंड में क्लियर करते हुए चलना। कर लोगे इतना, कर लोगे इतना तो हम सर कर लेंगे, करना ही क्या है, करना क्या है। लॉन्ग आंसर उठाऊंगा मैं, डायरेक्ट लॉन्ग आंसर उठाऊंगा, स्टोरी को देखूंगा, ध्यान से पढ़ने की कोशिश करूंगा, जितना समझ में आ रहा है, ज्यादा अपने दिमाग पे मैं रटने की कोशिश नहीं करने वाला भी। कर लिया इतना।
इतना कर लिया। सर अब स्टेप नंबर टू तो बता दो। सर स्टेप नंबर टू क्या है मेरा, वो तो मुझे बता दो। अब करना है सबसे इंपॉर्टेंट काम, एक होता है मैपिंग। मैपिंग क्या है सर? ये ये मैपिंग क्या है? मैपिंग क्या है? आपको मैपिंग करनी है। मैपिंग क्या करनी है? जितना भी आपने लॉन्ग आंसर पढ़ा, अब ये नहीं कि तीन लॉन्ग आंसर एक साथ पढ़ लिए और बैठ गए, नहीं, आपने एक लॉन्ग आंसर पढ़ा, समझ में आया थोड़ा बहुत, उसके बाद ना, उसके बाद ऐसे ऐसे एक रफ वर्क बनाना। कैसे? जैसे पोर्ट्रेट ऑफ ए लेडी की अगर मैं बात करूं तो पोर्ट्रेट ऑफ ए लेडी एक चैप्टर है, मैं तो आपको एक कहानी के तौर पे समझा रहा हूं, ठीक है, इलेवेंथ क्लास का चैप्टर है वैसे। तो उसमें ना ऐसे मैं एक मैपिंग करूंगा, अपने आप से लिखूंगा, ग्रैंड मदर, आ, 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 उनका क्या था, वो ग्रैंडसन था, है ना, है ना, और वो क्या थी, और फिर क्या थे वो दो, वो, दे, उनके अच्छे, उनके बीच क्या था, एक अच्छा सा बॉन्ड था, ऐसे बॉन्ड था। और फिर क्या था, वो, वो उसको सिखाती थी, वो उसको स्कूल लेके जाती थी, स्कूल स्कूल, ऐसे ऐसे ना क्या करना, कुछ ना पॉइंट्स, जो पॉइंट्स आपको समझ में आए मोटे मोटे, उन्हें एक जगह उतार लेना, उनकी एक मैपिंग करना, इसे कहते हैं माइंड मैपिंग। इससे फायदा क्या होगा, भूल के भी नहीं भूल पाओगे। ये ट्राई करना, करोगे? हाँ हाँ, बस ऐसे रफ वर्क, ये कोई फेयर वर्क नहीं है, रफ वर्क सिर्फ अपने आप को याद दिलाने के लिए। करोगे इतना, करोगे। अब इतना जब करते चले जाओगे ना, आपको यहां पे फिर पता चल जाएगा इवेंट क्या हुआ, ऐसे ऐसे छोटे छोटे वर्ड जो आपको समझ में आए उस लॉन्ग आंसर से, वो आपको एक जगह लिख लेने हैं। और देखना जब ये करोगे ना, तब आपको एक अलग ही फीलिंग आएगी, आपको लगेगा चैप्टर तो मैंने पूरा पढ़ा हुआ है, कर लिया इतना। स्टेप नंबर टू मेरा यहां हुआ कंप्लीट। मैंने क्या किया, मैंने मैपिंग करी, मैंने जो स्टोरी पढ़ी थी उसकी मैपिंग करी, मैपिंग कर ली ना अपने शब्दों में। अभी मैंने कुछ भी नहीं किया, अभी मैंने कुछ भी नहीं किया, करने का काम तो अब आएगा। स्टेप नंबर थ्री जब मेरा आएगा, स्टेप नंबर थ्री में क्या है सर, स्टेप नंबर थ्री में क्या करना है, जो कि मेरा लास्ट स्टेप है। अब करना जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है ना, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो उस चैप्टर से पूछे गए हैं पहले, उस चैप्टर के जो पहले सवाल पूछे गए हैं या बुक के क्वेश्चन हैं, अब उनको पढ़ना आप कि उन क्वेश्चन में क्या पूछा गया है। आप जैसे ही उन्हें पढ़ोगे आप पाओगे कि आपको उनके आंसर्स पता हैं, आपको उनके आंसर्स पता है। क्लियर हो गया? अब सारे क्वेश्चन, जितने भी क्वेश्चन आप पढ़ना चाहो पढ़ सकते हो। दोस्तों सबसे शॉर्टकट बता रहा हूं, इतना करोगे कम समय में ज्यादा चैप्टर कवर कर पाओगे। अब जब आप आंसर्स पढ़ोगे, क्वेश्चन पढ़ोगे, उनका सॉल्व्ड आंसर देखोगे ना, तो आपको पता चलेगा कि ये तो मुझे आता है। अब वहां सिर्फ एक इंपॉर्टेंट काम बस बचा आपका, वो क्या, जो भी कीवर्ड्स आपको समझ में आए कि इस चैप्टर में, इस कहानी में कुछ कीवर्ड्स हैं, ये तो इस्तेमाल बार-बार हो रहे हैं, बार-बार हो रहे हैं। अभी मैं करके भी दिखाऊंगा, ये सारे स्टेप अभी अप्लाई करके दिखाता हूं मैं आपको, आपके सामने दो तीन चैप्टर अभी खत्म करेंगे हम, ठीक है। तो वो कीवर्ड्स एक बार बस याद रख लेना, ताकि कल को जब आप अपना आंसर बनाओ तो आपको कीवर्ड्स आते हो। आंसर कैसे बनाया जाता है, कैसे आप खुद का आंसर लिख सकते हो, उसकी मैंने एक वीडियो बना रखी छोटी सी, देख लेना।
आंसर बाय Dear Sir ऐसे लिख के सर्च करोगे मिल जाएगी, ठीक है। तो अभी मैंने आपको एक बड़े से चैप्टर, बड़े बड़े चैप्टर को कैसे कंपाइल करना है कम समय में, वो तरीका बताया। अभी अप्लाई भी करके दिखाता हूं, देखो कितनी जल्दी आप चैप्टर्स कवर करोगे। मेरे बच्चों घबराने का नहीं है, जल्दी से देखो स्टेप नंबर वन क्या बताया था। आपके सामने एक लॉन्ग आंसर है, अब इसको पढ़ना है, कैसे पढ़ना है और किस तरह से सिर्फ एक स्टोरी पता चल जाए, क्या कैरेक्टर है, क्या क्या इवेंट हुए थे, मोटे मोटे बस ये याद रखना है। तो भाई ये एक चैप्टर है, चैप्टर है टेंथ क्लास का चैप्टर है, फर्स्ट फ्लाइट, वो, वो उसको एक बार डिस्कस कर रहे हैं, सिर्फ, सिर्फ एग्जाम्पल के तौर पर आपको सिखाने के लिए कि आपको कैसे करना है। तो ये his first flight is a story based on young seagull who is afraid to fly first time because of distrust on its wings, है ना। ये किसी की फर्स्ट फ्लाइट, फर्स्ट फ्लाइट मतलब पहली उड़ान है। तो सीगल की कहानी है, कैरेक्टर तो पता चल गया कौन है, यंग सीगल है। कि क्या, क्या होगा इसमें, इसमें उड़ान, पहले उसकी उड़ान जो थी उसने कैसे भरी उसके बारे में कहानी होगी। चलो कैसे भरी, अब इवेंट याद रखने क्या क्या हुआ था, बस मोटा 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 मोटा। All his younger siblings can fly fearlessly with short wings, wings except him, he can not gather the courage to trust his wings. ठीक है, इतना समझ में आ रहा है कि उसके छोटे बहन भाई सिबलिंग्स वाली बात याद रखनी है कि सिबलिंग्स सब उड़ रहे थे, वो नहीं उड़ पा रहा था, उड़ पा रहा था क्योंकि उसको ट्रस्ट नहीं था अपने विंग्स के ऊपर, ठीक है। ही बिकम सैड, सैड हो गया, क्यों हुआ? When he sees his parents teaching and perfecting his younger siblings uh, the art of flying, his parents scold and taunt him and all call him coward for not even trying. ये इंपॉर्टेंट बात है, कावर्ड कहते थे, इससे सवाल बन सकता है? हाँ बन सकता है, खुद से पूछा करो किससे क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। ये थोड़ी पूछेंगे कि चैप्टर किसकी कहानी है, नहीं, ये तो सबको ही पता है, सीगल की कहानी है, लेकिन उसको कावर्ड कहते थे, ये इंपॉर्टेंट है। इस तरह से इंपॉर्टेंट बातें आपको पकड़नी है। उसके पेरेंट्स क्या करते थे, उसके सिबलिंग्स को सिखाते थे, उसको, उसको कावर्ड बोलते थे, वो सैड होता था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। दे थ्रेटन हिम, थ्रेट किया, क्यों किया? लीव हिम अलोन, कि तुझे, तुझे अकेला छोड़ देंगे, भूखा छोड़ देंगे, इफ इट डजंट क्राई, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट था, अगर वो ट्राई नहीं करेगा उसे अकेला छोड़ देंगे, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट था, ठीक है। The following day he is left in isolation on the brink of the ledge. अब भाई उसको अकेला छोड़ दिया, ये इवेंट इंपॉर्टेंट था कि उसको अकेला छोड़ दिया एक लेज पे, ठीक है। चलो जी, एक पहाड़ी पे उसको अकेला छोड़ दिया। फिर आगे क्या हुआ, he tries to seek the attention of his family members. उसने क्या करी होगी, कोशिश करी होगी अटेंशन लेने की फैमिली मेंबर्स की। Only his mother notices him. मां, मां का दिल होता है, अब मां आई, कैरेक्टर कौन सा आ गया अब, माँ आई, अब तक माँ नहीं आई थी, अब माँ आ गई, ठीक है। माँ ने नोटिस किया, he begs his mother to bring him some food, food लाने के लिए उसने कहा मुझे फूड दे दो। His mother picks a piece of fish and flies towards him but stops midway. He gets maddened out of hunger and takes the dive at the fish with a loud shout. He falls outward and inward, downward into space, and he can feel his wings cutting through the air. Finally he takes his first flight. All the family members celebrate his victory by cheering and diving around him. This is how the young seagull overcomes his fear. ठीक है, मैंने आपके लिए पढ़ दिया पूरा कहानी, समझ में आ रही है मोटा मोटा। माँ, माँ का दिल था, माँ मछली का टुकड़ा लेके ऐसे आई थी, वो डाइव कर रहा था और वो एकदम हंगर के मारे एकदम पागल हो गया था, कूद गया और उसे लगा कि उसने अपने परों से हवा को काटना शुरू कर दिया। इस तरह से वो उड़ान उसने भर ली, सब सेलिब्रेट करने लगे। मोटी मोटी कहानी थी। अब मैं क्या करूंगा, माइंड मैपिंग करूंगा। क्या करने वाला हूं मैं, मैं माइंड मैपिंग करूंगा। अरे भाई मुझे माइंड मैपिंग करने दो भाई, करने दो भाई, करने दो, माइंड मैपिंग करने दो। किसकी कहानी है बच्चों, जल्दी आओ, जल्दी आओ, जल्दी से देखते हैं। सीगल की कहानी है।
एक यंग सीगल की कहानी है, अपने लफ्जों में सिर्फ कहानी पिरो रहा हूं, पिरो रहा हूं। क्या था? डिस्ट्रस्ट था, डिस्ट्रस्ट था विंग का, डिस्ट्रस्ट था विंग्स का, कांट फ्लाई, कांट फ्लाई है ना, ऐसे ही तो कहानी है, कांट फ्लाई। पेरेंट्स स्कोल्ड करते थे उसको, कावर्ड बुलाते थे, ये सब तो था, मोटा मोटा जो बात थी यही थी ना, कावर्ड बुलाते थे, उसको थ्रेट किया था। थ्रेट क्यों किया था? थ्रेट इसलिए किया था कि उसे आइसोलेट कर देंगे, आइसोलेट कर देंगे, ठीक है, और उसको फूड नहीं दिया था, नो फूड, ठीक है। मदर ने क्या किया था? मदर, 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 मदर ने क्या किया था? मदर नोटिस किया था, मदर ने, मदर नोटिस करती है, फिश देती है, उसके बाद कटिंग थ्रू एयर, या डाइव भी लिख सकते हो कि डाइव किया उसने और फिर उसने कटिंग दी या कटिंग थ्रू एयर और वो उड़ चला और फर्स्ट फ्लाइट पूरी हो गई। यही थी ना पूरी कहानी। लो पांच सात मिनट में पूरी कहानी आपको याद हो जाएगी इस तरह से। ये सिर्फ एक एग्जाम्पल था। अब देखते इसके क्वेश्चन देखें, देखो आप देखना ये सारी कहानी ना यहीं पर पिरो दी हमने, मोटे मोटे इवेंट हमें याद हो गए। अब हम इसके क्वेश्चन देखेंगे, उनके लैंग्वेज देखेंगे, कैसे आंसर लिखे हुए हैं, और हमें भी पूरा पक्का हो जाएगा। चलो दिखाता हूं स्टेप नंबर थ्री। भाई आपके एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, why was the young seagull afraid to fly. सीधी सी बात है कि भाई जो यंग सीगल था, जो पक्षी था, वो फ्लाई क्यों नहीं कर पाता? तो हमने माइंड मैपिंग करी थी, हमें आइडिया था, आंसर तो पता है हमें कि भाई वो इसलिए नहीं फ्लाई कर पाता था क्योंकि उसको अपने विंग्स पे ट्रस्ट नहीं था। अगर आपको इतना पता है ना, आपका काम हो गया, क्योंकि अब सिर्फ एक ही काम रह जाता है उसको सही तरीके से लिखने का। अब आपको लिखना तो आता नहीं है, तो आप क्या करोगे, रटोगे? रटने की जरूरत नहीं है। आप जो इसका आंसर है ना, सॉल्व आंसर आपके पास जो है, उसको दो चार बार पढ़ लोगे, नजर मार लोगे, आपके वो वर्ड्स भी दिमाग में आ ही जाएंगे अपने आप ही। वरना मैंने आपके लिए एक वीडियो ही बना रखा है कि अपना आंसर, खुद का आंसर कैसे बनाकर लिखें। तो आंसर बाय Dear Sir ऐसे लिख के सर्च करोगे, वो वीडियो देख लेना, ठीक है। देखो मैंने कुछ नहीं किया, आपको आंसर पता है, बस मैं ये साबित करना चाहता हूं कि कितना ईजी होता है अगर आप इस तरह से माइंड मैपिंग करोगे और जो मेरी टेक्निक है उसे फॉलो करते हो। आज एक और चीज देख लेते हैं, एक और क्वेश्चन देख लेते हैं। The sight of the food maddened him, मतलब वो जो फूड की साइट थी वो मछली मुंह में रख के लेके आ रही थी उसकी मम्मा। What does this suggest, what compelled the young seagull to finally fly, कि क्या था जो फाइनली फ्लाई करके, हमें पता है, आंसर हमें पता है कि उसकी मम्मा मुंह में मछली रख के ऐसे ला रही थी, उसको देख के वो एकदम पागल हुई क्योंकि वो बहुत ज्यादा हंग्री था और इस वजह से वो कूद गया। तो इसी के ऊपर आंसर बना के तो लिखना और कुछ भी नहीं करना, आंसर हमें पता है, बनाए कैसे लिखोगे। अब मैंने क्या कहा कि आंसर जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछे गए उनके आंसर्स क्या है, उन्हें रीड करना, सिर्फ जितना रीड करोगे उतना कॉन्फिडेंस आएगा, क्योंकि आंसर अब आपको पता है, कहानी आपको पता चल गई। कितना टाइम लगा, दस मिनट लगा, पंद्रह मिनट लगा ज्यादा से ज्यादा, और आपको बड़े से बड़े चैप्टर की पूरी कहानी आपको पता चल चुकी होगी। बाकी जो कहानी का इधर उधर का थोड़ा बहुत पार्ट रह भी गया होगा ना, तो ये जो क्वेश्चंस है ना, जो आपके एनसीईआरटी के और जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, उनसे आपको और आइडिया हो जाएगा और इन डिटेल आपको वो क्वेश्चन बता देगा, ठीक है। इस तरह से आंसर से आपको उसका भी आइडिया हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देख लेते हैं कुछ और क्वेश्चन यहाँ पे मैंने आपके सामने रखे हैं इसी के।
Describe the young seagull's emotions when he flew over the sea. अब जैसे ये वाली बात थी, ये वाला क्वेश्चन था कि इमोशन बताओ जब वो ऐसे समुद्र से ऐसे यूं उड़ता हुआ जा रहा था, तो इसके बारे में नहीं हमें ज्यादा मालूम था, हमें डिटेल नहीं पता थी। कोई बात नहीं, पता तो है ही कि कैसे उड़ा था, कैसे फर्स्ट फ्लाइट हुई थी, इसकी डिटेल और ले ली, कॉन्फिडेंस पूरा आ गया कि अब तो पूरा पता चल गया कि क्या क्या हुआ था उस कहानी के अंदर, डिटेल यहां से पता चलेगी। तो टुकड़ों में आपने बहुत चालाकी से इस चैप्टर को कवर कर लिया। दोस्तों हर चैप्टर को इसी तरह से आप कवर कर सकते हो। उम्मीद है ये वीडियो आपके बहुत काम आएगी। अपने सभी दोस्तों के साथ भेजिएगा, भेजो ये वीडियो, उनके साथ शेयर करो, लाइक करके मुझे बताओ कि आपको ये वीडियो कितनी पसंद आई और मुझसे क्या चाहते हो, कौन से चैप्टर पे, कौन से टॉपिक पे वीडियो बनवाना चाहते हो, आप मुझे जरूर बताएं। जितने कमेंट्स आएंगे उसी हिसाब से मैं आपकी डिमांड पूरी करूंगा। बहुत अच्छे से एग्जाम दो, फाइनल एग्जाम में भी हम आपके साथ ही रहेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे मजेदार टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बने रहे Dear Sir के साथ।